दोस्तो कफी टाइम से मेरी जो वीडियो है वो इस चैनल पर नहीं आ रही थी तो फैर है दोस्तों एक और नई वीडियो आज चुकिए है तो आज की वीडियो में तीन टॉपिक्स पर बात करने हैं सबसे पहला लाडली बहना आवास योजना दूसरा लाडली बहना को जो 450 र आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल टेक लाइप के के तो चले दोस्तों बिना टाइम बेश्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं लाडली बहना आवास योजना के लिए जो फॉर्म है आवेदान है वो फिल होने लगे हैं सभी ग्राम पंचायतों मे जो है आप अपने डोकुमेंट्स अपने फॉर्म जो है फिल करवा सकते हैं जिन लोगों ने आपका लाडली बहना योजना का फॉर्म फिल करेंगे मतलब आपका जो ग्राम पंचायतों सच्चेव हैं सेकेटरी हैं सरपंच हैं जिन्हों ने भी आपकी जो पहले फॉर्म फिल किये ते वही लोग जो है उनीकी एक टीम रहेगी वही टीम आपके जो है फॉर्म आविदन फिल करेगी तो इसके लिए कोई ज्यादा खास डोकुमेंट की जरुवत नहीं है जो आपके लाली वहना आवास योईना का आसानी से फिल कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट कॉस्टन है तो आप कमेंट करते हैं आप में सिंपल सा जवाब दे दूँगा अब बात करते दोस्तों हम लाली वहना के लिए जो 450 रुपे में घरेलू गैस सेलेंडर मिलना है वो कैसे मिलेगा तो इसके लिए दोस्तों सिंपल सा जो रजिश्टेस है वो अल्रेडी चालू हो चुके हैं आपका जो कनेक्शन है आपनी जो गैस एजनसी है वहाँ पर जाकर आपको अपना आवेदन फिल करवा लेना है इस आवेदन में भी आपका दोस्तों जो डोक् साबना आवेदन फॉर्म फिल करवा सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों के लिए कई सारे कमेंट्स मेरे पास आते रहे थे हैं कि सार हमने जो लॉन के लिए अपलाई किया था वो जो फाइल है वो बैंक में आ चुकिए लेकिन बैंक वाले जो है काफी परिशान कर रहे हैं सुन नहीं रहे हैं डौक्यूमेंट की बात करते हैं तो ताल देते हैं किसी या फिर आपसे बारां को बाद 6 सरुवांने के लिए लाएने certificate करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए तो दूस्तों यह बेंक वाले होती हैं यह कुछ बैंक टो जो श्लाट के अंडर में रहती है वहां पर वीडियो बनाना अभी अलाओ नहीं होता कहीं कहीं पर आप से जो अबद्र चारी कर देती है तो आपको क्या करना है यही करना है कि सबसे पहला और अच्छा option मैं आपको बताऊं बिना बिवाद के बिना परेशानी के तो आप simple सा जो भी आविदन कर रहे हैं उस आविदन को फिर से apply कर दीजिए या फिर उस आविदन को संसोधित कर दीजिए जैसे गुदारण के लिए आपका जो उद्धम क्रांती लॉन का जो आविदन होता है उसको आप उद्धम बिवाद से जाकर फिर से cancel करवा के फिर से apply कर सकते हैं या फिर उसमें संसोधन करवा सकते हैं संसोधन के लिए आप किसी ऐसे बैंक का chain करें जहांके जो करमचारी होती है जिस बैंके वो loyal हों आपके favor में हो आपकी सहायता करने वाले हो, मदद करने वाले हो, परिशान ना करते हो, उस बैंक को select करके आप उस form में फिर से apply कर सकते हैं और इस चीज का निजात पा सकते हैं, इसके अलावा आप इसकी शिकायत भी कर सकते हैं, जो बैंक का help line number होता है, उस बैंक किसी भी बैंक साका की password है, उस उसी password में जो है, आपको help line number provide करा जाता है, तो कुछ help line number पर call कर पे के भी आप जो है, मदद प्राप्त कर सकते हैं, तो उम्मीद दोस्तों इस वीडियो के मादम से आपको काफी जानकारी मिल गई होगी, अगर फिर भी आपका को वीडियों बस इतना ही दोस्तों मिलते आगे वीडियों, तब तक के लिए थैंक की सो मच, धन्यवाद